इस अपडेट के बाद सिर्फ 1% लोगों ने ही गनस्मिथ का असली यूज किया है। मिनी पिक पे CS और BR में क्या क्या चेंजेस हैं, क्या आपने देखा? ग्लाइडर को आप गेम पे अब कहीं भी कभी भी यूज कर सकते हो। गेम पे अब आप जहां चाहो वहां से अनगिनत लूट लूट सकते हो। और सिर्फ 0.1% लोगों ने ही ऑटो पायलट मोड का असली यूज किया है। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पंकज, आप सब देख रहे हो SHADOW SHOOTER. तो चलिए फटाक से शुरू करते हैं क्योंकि आज गेम पे आ चुका है नया अपडेट OB45। पुराने पुराने वाइब्स आ गए हैं, पुराने दिन आ चुके हैं। भाई प्लीज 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 सुनना, नॉस्टैल्जिक चीज मैं बताऊंगा, ठीक है? अच्छा चलो ठीक है, देखते हैं ये क्या बताता है। हेलो गाइज, मैं हूं मिस्टर शैडो, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल, ठीक है, SHADOW SHOOTER भैया के चैनल पे। पर आज मैं सारे के सारे नॉस्टैल्जिक चीजें बताने वाला हूं। गेम पे ओल्ड पिक वापस आ चुका है। क्या बात कर रहे हैं, ओल्ड पिक वापस आ चुका है। इतना ही नहीं, गेम पे ग्लाइडर भी वापस आ चुका है। क्या बात कर रहा है, ग्लाइडर वापस आ चुका है। सिर्फ इतना ही नहीं, गेम पे सबका प्यारा सबका दुलारा न्यू परगेटरी मैप वापस आ चुका है। I mean my God, मेरा फेवरेट मैप था परगेटरी और वो भी रैंक मैच में वापस आ चुका है। और सबसे प्यारा सबका दुलारा old song old vibe Free Fire में वापस आ चुका है। अच्छा चल भाई, अब तू देख ले, मैं चलता हूँ, मुझे तो बस इतना ही बताना था, बाय बाय। चल ठीक है, वैसे इसने बता तो दिया पर मुझे अभी भरोसा नहीं हो रहा है, इसलिए गेम को ऑन कर दिया। मैं डायरेक्टली चले आता हूँ साउंड स्टेशन पे क्योंकि मुझे यहाँ पे ओल्ड सॉन्ग सुनना है। अरे कब का बंद करके रखा हूं इसको, अभी बढ़ाते हैं और सुनते हैं कौन सा म्यूजिक बज रहा है। भाई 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 ये क्या है? ओह my God, ये ओल्ड सॉन्ग है, फ्री फायर का पहला सॉन्ग। जब फ्री फायर गेम आया था उस टाइम का सॉन्ग ही ये।
Join the battle. Be the legend.
जो भी सब उस टाइम से गेम खेलते थे, मुझे अपना अटेंडेंस नीचे कमेंट पे चाहिए। ओल्ड प्लेयर्स अटेंडेंस नीचे कमेंट पे आ जाना चाहिए अब तक, क्योंकि भाई ये अपडेट में सबसे फेवरेट चीज जो मेरा है ना वो यही है, game का old song, old vibe, old background music.
Join the battle.
इस अपडेट में सबसे ज्यादा जो ध्यान में रखा गया है वो है BR और CS के मोड पे और थोड़े बहुत गन एडजस्टमेंट्स पे भी। वैसे अगर एक एक करके बताने जाऊं ना तो सुबह से रात हो जाएगा, तो इसके लिए मैंने इसको पूरा का पूरा वीडियो को श्रिंक कर दिया है और इसके अंदर आपको सारे के सारे तथ्य मिलने वाले हैं कि BR में, CS में और इन गेम चेंजेस क्या क्या आए हैं। बात करते हैं अभी इन गेम चेंजेस से। लॉबी के अंदर जब आप जाओगे तो वहां पे आपको मिशन सेक्शन देखने को मिलेगा और उसके अंदर आपको सीजन गोल्स भी देखने मिलेंगे। हाँ, सीजन गोल एक नया चीज आया है अभी गेम के अंदर। यहाँ पे मेनली आप कौन से लीग पे हो और अपकमिंग लीग क्या है उसके ऊपर मेनली दिखाया जाता है और इससे अपने खेलने का मोटिवेशन थोड़ा और ज्यादा पंप अप हो जाता है। अब गेम के जब गन सेक्शन में जाओगे तो वहां पे आपको एक सबसे प्यारा चीज दिखेगा जो कि है गन स्मिथ। आप किसी भी गन के एबिलिटी को किसी भी गन पे लगा सकते हो। आपको मान लो एक गन का स्किन पसंद है और दूसरे गन का एबिलिटी, तो आप दोनों को कंबाइन कर सकते हो। ये बहुत ही ज्यादा आसान है अब इस अपडेट के बाद। गेम पे कैरेक्टर को भी बहुत ही ज्यादा ऑप्टिमाइज कर दिया गया, जिससे कि आप उनके आंखों को देखोगे तो वो आपके आंखों को देखेंगे, मतलब कि वो आपसे आंखें नहीं चुराएंगे।
आप जितना भी उनको मोड़ दो, आगे पीछे कर दो, वो आपको ही हर वक्त देखना चाहेंगे, जिससे कि अपना गेम का इन गेम एक्सपीरियंस और भी ज्यादा करारा हो जाएगा। सिर्फ इतना ही नहीं, अभी आप किसी भी बंदे के किसी भी कॉस्ट्यूम को आप इजीली विश लिस्ट पे डाल सकते हो। गेम के अंदर अगर आप BR या फिर CS खेल लो, वहां पे आपको विश लिस्ट सेक्शन दिख जाएगा और वहीं से आप उसके कॉस्ट्यूम को डायरेक्टली विश लिस्ट पे डाल सकते हो, ताकि अगर दूसरे टाइम पे कोई आपको गिफ्ट देना चाहे तो आपको इधर ही से डायरेक्टली गिफ्ट दे दे। फैशन में आता हूं तो मैं देखता हूं कुछ नए नए बंडल जो कि बहुत ही ज्यादा क्यूट, सुनहरे और ऑसम दिख रहे थे। क्या आपने एक चीज नोटिस करा, गेम पे जो स्ट्रोक्स रिंग इवेंट आया है उसमें क्या क्या नए चीजें आए हैं? उस रिंग इवेंट का मेल बंडल मेरा फेवरेट है। वैसे उसमें फीमेल बंडल भी बहुत ही ज्यादा प्यारा है। साथ ही अपने को मिलता है किंगफिशर का एक बहुत ही ओपी ऑसम सा गन स्किन, साथ ही VSS का भी बहुत ही कमाल रेंज वाला गन मिलता है। और अगर देखा जाए तो बाइक का स्किन मेरा पर्सनल फेवरेट है। और साइड के बारे में आप लोग नीचे कमेंट में बताना, और हाँ ये बताना बिल्कुल मत भूलना कि आपका फेवरेट इनमें से कौन सा है। गेम के अंदर 7th anniversary को लेकर बहुत ज्यादा हाइप मचा हुआ है, इसलिए बहुत सारी जगह पे 7th anniversary का नोट आ रहा है। जैसे कि मिनी मैप है, यहाँ पे इसके नीचे एक 7th anniversary का नोट आ रहा है। गेम के अंदर जब अपन जाते हैं तो वहां पे भी 7th anniversary का एक छोटा सा नोट आता है। गेम के अंदर अपने को बहुत सारी जगह पे गिफ्ट सेक्शन देखने मिलेंगे, जिसको अपन फोड़ेंगे तो अपने को अच्छे अच्छे लूट्स भी मिलेंगे। अभी अपन शुरू करने वाले हैं BR और CS mode के ऊपर। पहले शुरू करते हैं CS। CS में अभी आपको गेम के अंदर गिफ्ट्स देखने मिलेंगे और गिफ्ट्स के अंदर बहुत सारे तरह तरह की चीजें मिलने वाले हैं और वो चीजें बहुत ही ज्यादा रैंडम होने वाले हैं। लाइक आपको CS match के अंदर गाड़ी भी मिल सकता है। हाँ, आप अभी CS में मिशा का स्किल भी लगा लेना भाई, क्योंकि अंदर आपको गाड़ी भी मिल सकता है। मुझे इस मैच के अंदर देखो क्या मिला, एक ऑटो रिक्शा, और इसको मैं गेम के अंदर यूज कर सकता हूं। कहां पे? CS mode के अंदर। सबसे मजे की बात तो ये कि CS के अंदर अपन ट्रीटमेंट गन को यूज कर सकते हैं, सिर्फ नॉर्मल ट्रीटमेंट गन को नहीं, ट्रीटमेंट लेजर को यूज कर सकते हैं। देखो भाई, दूर पे मेरा दोस्त बहुत ज्यादा डैमेज खा रहा है, बट 50-50 करके मैं उसको हील कर रहा हूं और सामने वाले बंदों का उसने खोपड़ी ही फोड़ दिया भाई। मजे की बात तो यह है कि ये सब कुछ CS rank match के अंदर हो सकता है। CS में सबसे बड़ा चेंज जो है वो है बूया का साउंड। CS में बूया का साउंड ही बदल गया है। सिर्फ इतना ही नहीं, CS mode के अंदर आपको एक मिनी पिक देखने मिलेगा। आप कोई भी राउंड को खेलते रहो, जब आपका मैच 3:1 हो जाएगा, आपका राउंड चला जाएगा मिनी पिक के अंदर और वहां पे आप अपना बैटल करोगे। वहां पे पिक छोटा हो गया होगा और आप बड़े, आप ब्रह्म राक्षस के जैसा दिख रहे होंगे। आप घर का कवर ले सकते हो। अगर आपके पास गन नहीं है तो वहां पे आपको OP powerful guns like Groza, MP40 जैसे गन आपको फ्री में मिल जाएंगे। और सिर्फ इतना ही नहीं, आपको यहाँ पे कंप्लीटली एक ह्यूज इंसान टाइप का फील आएगा। देखो यहाँ पे मेरे सामने इतने बड़े बड़े घर इतने छोटे दिख रहे हैं। अगर मैं खड़ा हो जाऊं ना तो ये घर भी मेरे सामने छोटे दिखने लगते हैं। हाँ, हालांकि ये वाला घर थोड़ा बड़ा दिख रहा है, और भाई ऐसा फील आ रहा है जैसे कि मैं स्कूल में कोई एक प्रोजेक्ट को सबमिट करने लिया हूं और यहाँ पे ये सारे बिल्डिंग्स एक मेरे प्रोजेक्ट के हिस्से हैं। आपको क्या लग रहा है मुझे नीचे कमेंट पे जरूर से बताना। गेम के अंदर आज मैं मैक 10 यूज कर रहा था और इस अपडेट के बाद मैक 10 अपग्रेड हो सकता है और उसका स्टाइल भी बहुत ही ज्यादा यूनिक है क्योंकि उस पर अपने को अपग्रेड चिप लगाना नहीं पड़ेगा।
अपन इसको बस बंदों को मारेंगे और अपना गन इजीली अपग्रेड होता जाएगा, इसलिए अपन CS में इसको बहुत ही खतरनाक यूज कर सकते हैं। इस सबके बाद जब मैं गेम को एक्चुअली में खेला तो मुझे बहुत ही ज्यादा स्मूथ फील हुआ। गेम की सेंसिटिविटी बहुत ही ज्यादा कंट्रोल थी और इस अपडेट के बाद मुझे बिल्कुल ही लैग फ्री फील आया। अब अगर नॉस्टैल्जिया की बात चल ही रही है तो अपन चलते हैं BR section में। मुझे लगता है इस अपडेट के साथ फ्री फायर ने बिल्कुल ठेका ले ही रखा है कि इन लोगों को ना मेरे को रुलाना ही है। गेम के अंदर जब आप एंट्री मारोगे तो लॉबी पे आपको दिख जाएगा मिनी पिग, और मुझे नहीं लगता कि फ्री फायर में ऐसा, शायद मुझे लगता ही नहीं है कि कोई ऐसा बंदा होगा जिसको ये देखने के बाद नॉस्टैल्जिया हिट नहीं हुआ होगा, क्योंकि भाई ये ना अपन पुराने प्लेयर्स के लिए इमोशन है भाई, ये गेम नहीं, ये एक इमोशन है। BR rank के अंदर जब आप आते हो तो आपको गेम पे मैप के अंदर बहुत सारे जगह पे 7 का अक्षर देखने मिल जाएगा, जो कि है 7th anniversary. हाँ, 7th anniversary में जब आप जाओगे तो वहां पे आपको एक पोर्टल दिखेगा और पोर्टल के अंदर जब आप जाओगे तो आप चले जाओगे मिनी पिक के अंदर। वहां पे जाके आपको दिखेंगे बहुत सारे घर, हाँ पिक के घर दिखेंगे और ऊपर नीचे टंगे हुए गिफ्ट्स भी दिखेंगे। जितने भी आप गिफ्ट्स को फोड़ोगे आपको 100 कॉइन एक्स्ट्रा मिलते जाएंगे और उन कॉइन्स को लेके आप अपने मन पसंदीदार गन को क्लेम कर सकते हो। मेरा फेवरेट है यहाँ पे ग्रोजा और MP40। आपका फेवरेट कौन सा है मुझे नीचे कमेंट पे बताना, और अगर आपने अभी तक ट्राई नहीं किया तो आपने क्या किया भाई, क्योंकि अभी जो वाइब है ना वो बहुत ही ज्यादा नॉस्टैल्जिक है। क्योंकि वहां जब आप ऊपर जाते हो मिनी पिक के अंदर, वहां पे एक जगह से दूसरी जगह को जाने के लिए आप किससे जाते हो पता है? ग्लाइडर से जाते हो। हाँ मेरे भाई, और ग्लाइडर से जब आप जमीन पे आते हो तो उसका भाई मैं क्या बताऊं, बहुत ही प्योर नॉस्टैल्जिक वाइब देता है। पूरा लगता है कि भाई टाइम में बहुत पीछे चले गए और वहां पे अपन उस मोड को एंजॉय कर रहे हो। बट भाई वो अभी रियल में है, वो अब किसी भी मैप पे आप ग्लाइडर का यूज कर सकते हो और मजे ले सकते हो। भाई गेम पे बहुत ही ओपी आइटम्स आए हैं। जब आप एक बार ऊपर से नीचे आते हो उस टाइम आपके वेस्ट लेवल 4, हेलमेट लेवल 4 के मिल रहे होंगे। वो कहां पे? BR rank match के अंदर। हाँ यार, अभी BR rank match के अंदर भी आप लेवल 4 के वेस्ट और हेलमेट यूज कर सकते हो। वैसे 4 का वेस्ट तो पहले से था, बट लेवल 4 का हेलमेट भाई अब तो कोई हेडशॉट भी मारेगा ना स्नाइपर से तो भी आप नहीं मरने वाले। मजे की बात यहाँ पे खत्म कहां हुआ है, गिफ्ट्स और भी मिलने वाले हैं। गेम के अंदर आपको रैंडमली बहुत सारे जगह पे मैप के अंदर ग्रीन पॉइंट्स देखने मिलेंगे। वहां पे जब आप जाओगे तो आपको ना एक फ्रेंड का निशान दिखाई देगा और एक कैरेक्टर का भी। आप उस पर भी क्लेम करके बहुत सारे लूट ले सकते हो। वैसे मैं BR rank match में ये चीज करता रहता हूं भाई, बहुत ज्यादा मजा आता है मुझे फ्री के लूट लूटने में, बहुत मजा आता है। आप भी अगर मेरे तरह लूट के शौकीन हो तो आप इस चीज को जरूर से ट्राई करना। आप किसी गिफ्ट को फोड़ोगे तो आपको लूट मिलेगा, आप 7th anniversary भी जाओगे वहां पे आपको लूट मिलेगा, आप जमीन पर रह के अपने फ्रेंड लोगों के ग्रीन डॉट से भी लूट सकते। सिर्फ इतना नहीं, इस अपडेट के बाद गाड़ियों में बहुत बड़ा चेंज आया है, जो कि है ऑटो पायलट मोड। अपना गाड़ी अभी टेस्ला बनने वाला है। हाँ, फ्री फायर के अंदर की गाड़ी अभी अपने मन मर्जी चलने वाले हैं, आपको इनको चलाने की कोई जरूरत नहीं है, बस आपको ऑटो पायलट मोड को चला देने का है और गाड़ी सीधा सीधा आगे बढ़ता जाएगा, आपको आगे दबाने की कोई जरूरत नहीं। और ये सारे गाड़ियों में अभी उपलब्ध हो चुका है। लेफ्ट साइड पे आप देख सकते हो ऑटो पायलट मोड, पर मुझे अभी तक नहीं पता चल रहा है कि यहाँ पे ये जो म्यूजिक का साइन है ये किस लिए है, मुझे इसका आवाज नहीं आ रहा है। और वो बात छोड़ो, ऑटो पायलट मोड पे गाड़ी सिर्फ सीधा चलता है, आपको लेफ्ट राइट अपने हाथ से ही करना है, ध्यान रखना ये चीज को। And yeah that's it for this video. मुझे पता है वीडियो थोड़ा सा छोटा हुआ है आज, पर ये अपडेट बहुत बड़ा है। आप लोग जाओ गेम के अंदर एक्सप्लोर करो, बहुत सारे ऐसी चीज भी है जो मैंने आपको नहीं बताया और मैं चाहता हूं कि आप लोग खुद जाके उसे एक्सप्लोर करो, मजे लो उस चीज के। भाई मैं बता रहा हूं आपको बहुत मजा आने वाला है। That's it for this video, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।